यह हमारी बेटी रिया यादव है, इनको 30 सेप्टमबर 2022 को अचानक से 9 बजे के आसपास सुबर यह बिहोसी का दवरा आया और यह बिहोस हो गई, इनके हाथ पर दोनों ताइट हो गए, आखे पॉलट गई, दान्थ बैठ गए, पिर हम इनको ले जाके अपना हेल्थ सेंटर में दिखाये, जहां पे डाक्टों ने प्राइमरी टीटिमेंट किया, उसके बाद इनको रिफर कर दिये जहांसी के लिए, आज हम अपनी पेशेंट रिया यादव, जो की 15 साल की फीमेल है, उसके बारे में बात करेंगे, वो हमारे पास फीवर, बुखार जिसको जवर बो मिलाता और दोरे वहां पे आये जा रहे थे, इस कारण उसको उसके परिजन यहां पे मेदानता लकनों में लेके आए, यहां पे हम लोगों ने उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया, लेकिन उसके दोरे की जो बृतिती थी वो बढ़ती गई, और हम लोगों ने काफी सारी दोरे की दोरे का इसमें इस्तेमाल किया और एक सबह ऐसा था को उसको हम लोगों ने छे से साथ जो दोरे रोकने की दोरे उती उसके बाद जाके उसके दोरे कंट्रोल हुए उसके बाद से दीरे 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 फिर यह रिकावरी मोड में आ गए उसके बाद दोर यह सब करते करते इनको जो है 14 नौवमबर 122 को इनको आई सूसेस जो है सिफ्ट किया गया है इस बीच यह जो है चार अक्टुबर से जब से हम आये थे तब से जो है वेंटिलेटर पे थी क्योंकि इनको जब सीजर साते थे तो यह सांस भी नहीं ले पाती थी कि जाजे से इनको दिक्कत होती थी तो उसके लिए वेंटिलेटर पर डाल गया था यह सब वेंटिलेटर भी लग बाव 17 दिन तख लगा रहा उसकें लोग ऱटाया गया यहां पर हम लोगों ने सारी जाचे कि उसमें माराई ... ब्रें की शीक इन सब जाचों को देखने chim लोगों निसकरस निकाला कि ओ एक अलग टाइब का ब्रेन का वायरल फीवर था और जिस कारण से उसको इतने सारे दोरे आ रहे थे इस टाइब के वायरल बुखार या वायरल मेंचायटिस में लोरे प्रिति इतने सारे आने की बहुत कामनली नहीं देखी जाती है लेकिन फिर को हम लोग IBIG बोलते हैं उसके द्वारा कंट्रोल किया है धीरे धीरे करके उसके दोरे कम होने सुरू हुए और बाद में करीब हमारे पास तीन से चार हफते रहने के बाद वो अच्छी स्तिती में आई और उसको हम लोगों ने अच्छी कंडिशन में यहां से सारी दवाओं क साथ में छुट्टी किया है यह बताना जरूरी इसलिए है क्योंकि जब इस टाइब के बच्चों में और इतने सारे दोरे की बित्ति होती है तो उसको अगर समय से इलाज अच्छी जगह पे मोहिया कराया जाए तो उस कंडिशन में उसके दोरे कंट्रोल होके उसको पुना अगर हम सारे ब्योस्ताओं के साथ में ऐसे मरीज का इलाज समय से सुरू करते हैं तो ऐसे मरीजों में दवाई का रिस्पॉंस बहुत अच्छा आता है यह पेसेंट हमारे पास जिस कंडिशन में आया था उससे जो हम लोगों ने उसको छुटी किया तो बहुत अच्छी कं अच्छी इस्तिती में और जो दवाईया हमने यहां पे उसको छुटी के साहिम में दी है उसारी दवाओं का सेवन पूंडते है बिल्कुल ठीक से कर रही है और वो रेगुलर हमारे फालो अप में ओपीडे में विजट कर रही है डाक्टर सुधाकर पांडे की टीम स्टाप को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं और डाक्टर सुधाकर सब को बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं